Astrology एक डिवाइन दैवी विद्या है और आजकल जो लेक्चर्स चल रहे हैं तो आप देखते हैं कि वो उसमें ज्योतिष के डिफरेंट योग के बारे में डिस्कशन चल रहा है। तो पिछले लेक्चर में हमने आपको चंद्रमा से रिलेटेड जो ज्योतिष के योग हैं उसमें आपको केमद्रुम योग और केमद्रुम भंग योग के बारे में बताया था। तो चंद्रमा से ही रिलेटेड और भी बहुत सारे योग हैं जो ज्योतिष में आते हैं। तो उसी कंटिन्यूशन में आज एक और योग आपको बताते हैं। एक है शकट योग, दूसरा है गरुड़ योग, राइट। ये भी चंद्रमा से बनते हैं, शकट योग और दूसरा गरुड़ योग। <clears throat> शकट योग जो है, शकट आपने वर्ड सुना होगा। शकट का मतलब होता है गाड़ी जिसमें पहिए लगे होते हैं, बड़े पहिए लगे होते हैं और पुराने ज़माने में ये गाड़ियाँ यूज़ होती थी और जो सामान ढोने के काम आती थी, जिसको छकड़ा भी कहा जाता था, और या बैलगाड़ी जो है जिसमें सामान ढोते हैं तो उसी को शकट कहते हैं, राइट। शकट का मतलब गाड़ी जिसमें सामान ढोएं और उसमें वो बड़े पहिए लगे होते हैं, उसी को शकट कहते हैं। तो शकट योग जो है वो इसको किस तरह से बनता है इसमें कुंडली में, इसके बारे में जो फादर ऑफ Astrology पराशर और वराह मिहिर ने बताया, इस तरह से उन्होंने जो डेफिनेशन दिया कि सारे ग्रह ऑल नाइन प्लैनेट्स में वो ग्रह अगर यहाँ लग्न और सप्तम में बैठ जाएं, लग्न और सप्तम सेवेंथ स्थान में अगर बैठेंगे तब शकट योग बनता है, ऐसा उन्होंने बताया। लेकिन उसके बाद के जो ज्योतिषी ज्योतिषाचार हुए और ज्योतिषी जो हुए, उन्होंने दूसरी तरह से इसको डिफाइन किया और कहा कि चंद्रमा से कुंडली में चंद्रमा कहीं ना कहीं बैठे होंगे, तो चंद्रमा से गुरु यानी बृहस्पति जब छठे या आठवें, सिक्स्थ या एट्थ स्थान पे बैठे होते हैं तब वो शकट योग बनता है। यानी चंद्रमा जहाँ भी बैठे हों, इस कुंडली में देखिए चंद्रमा यहाँ बैठे हैं, यहाँ से गुरु ये हैं, राइट। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, चंद्रमा से गुरु कितना हुआ, आठवें एट्थ स्थान में हुए। और गुरु से अगर आप चंद्रमा देखिए तो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी चंद्रमा से गुरु एट्थ स्थान में और गुरु से चंद्रमा सिक्स्थ स्थान में हुए। तो उन्होंने डिफाइन किया कि जब चंद्रमा से गुरु छठे या आठवें स्थान में हों, इसका मतलब कि चंद्र और गुरु में षडाष्टक योग हो, छः आठ का रेशियो हो, तब ये योग बनता है। इसके अलावा और भी पॉइंट्स बताए कि फिर बृहस्पति उस कुंडली में बृहस्पति या गुरु जो हैं वो लग्न में नहीं होने चाहिए, जन्म लग्न में या जन्म लग्न से केंद्र में नहीं होने चाहिए। और पूर्ण शकट योग बनने के लिए, जो परफेक्ट शकट योग अगर बनना है तो उसके लिए फिर सूर्य लग्न से भी गुरु जो है वो केंद्र या त्रिकोण में नहीं होने चाहिए। केंद्र का मतलब एक चार सात दस, त्रिकोण मतलब एक पाँच नौ।
तो एक तो चंद्रमा से गुरु छठे या आठवें स्थान में हो, यानी षडाष्टक योग बने। दूसरा, बृहस्पति जन्म लग्न में भी न बैठे और जन्म लग्न से केंद्र में भी न बैठे और सूर्य लग्न से भी वो केंद्र या त्रिकोण में नहीं बैठेंगे, तब ये शकट योग बनेगा, राइट। तो शकट योग बनने से क्या होगा, देखिए गुरु जो है वो ऑल नाइन प्लैनेट्स में सबसे शुभ ग्रह होते हैं, मोस्ट ऑस्पिशियस प्लैनेट माने जाते हैं और ये धन, ज्ञान और संतान के कारक हैं। तो ये इतना जो ऑस्पिशियस प्लैनेट है, शुभ ग्रह है, वो तीनों लग्नों को कमज़ोर कर रहा है, राइट। चंद्रमा, चंद्र लग्न को से षडाष्टक योग, जन्म लग्न में बैठे ही नहीं, जन्म लग्न से केंद्र में नहीं बैठे, सूर्य लग्न से केंद्र त्रिकोण में नहीं बैठे, तो तीनों लग्न कमज़ोर हो गई, राइट। उस व्यक्ति की तीनों लग्न कमज़ोर हो गई। लग्न से व्यक्ति को क्या मिलता है? लग्न से स्वास्थ्य है, धन है, यश है, उसको बल मिलता है और राज्य से रिलेटेड चीज़ें मिलती हैं। तो ये स्वास्थ्य, धन और राज्य, यश, बल, सारी चीज़ें जो हैं वो कैंडिडेट को नहीं मिल पाते या उनसे वंचित रह जाता है और ऐसा फिर वो ये इस तरह से शकट योग बनता है, राइट। तो ये अच्छा योग नहीं माना जाता और क्योंकि ये ये सारे जो निगेटिव पॉइंट्स बताए, इस तरह होने से, बृहस्पति कमज़ोर होने से और तीनों लग्न कमज़ोर होने से फिर वो अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो ऐसे व्यक्ति में क्या फल होगा फिर शकट योग अगर सपोज बन रहा है तो ऐसा व्यक्ति जो है वो फिर गाड़ियों से धन कमाता है, गाड़ियों से या तो ड्राइवर होगा या और किसी तरह से गाड़ियों से वो धन कमाता है। वो आर्थिक रूप से कमज़ोर होगा, यानी वो गरीब होगा, निर्धन होगा और उसको तमाम शरीर में रोग हो सकते हैं, शारीरिक रूप से कमज़ोर होगा और एंग्जाइटी टेंशन में रहेगा, यानी मानसिक रूप से भी कमज़ोर रहेगा और उसके जीवन में बड़ा संघर्ष रहता है, संघर्ष पूर्ण उसका जीवन रहता है और उसका बचपन और बुढ़ापा जो है, ये दो जो लाइफ के स्टेजेस हैं, ये बहुत ही ज़्यादा संघर्ष के साथ बीतते हैं, राइट। और अगर कोई अच्छा काम करता है मान लीजिए अपने जीवन में, तो उसका कोई रिवार्ड ही सम्मान नहीं मिल पाता उसका, और इन सब वजह से वो हमेशा एक एंग्जाइटी टेंशन में रहेगा, डिप्रेशन में रहेगा, उसको अपमान सहना पड़ता है और उसका पत्नी से और पुत्र से भी रिलेशन अच्छा नहीं रह पाता, उनसे अनबन होती है और फिर वो व्यक्ति जो है वो भोग विलास और व्यभिचार की तरफ उसमें इंटरेस्ट लेता है या उसकी तरफ अग्रसित हो सकता है, राइट। तो ये जो शकट योग किस तरह से बनता है, दो डेफिनेशंस बताइए आपको, शकट योग का क्या फल हो सकता है बनने से। तो उसके बाद जो ज्योतिषाचार्य ने कहा कि ये शकट योग सपोज बन रहा है, लेकिन उसी कुंडली में कुछ ऐसे पॉइंट्स हो सकते हैं जिनकी वजह से वो शकट योग भंग भी हो सकता है। तो किस तरह से भंग होगा? अगर शकट योग बन रहा है, आपको दिखाई दे रहा है बन बन रहा है, लेकिन शकट योग को नलीफाई करने के पॉइंट्स या उसको कैंसिल करने के पॉइंट्स क्या क्या हो सकते हैं, ये भी बताया उन्होंने कि अगर कुंडली में चंद्रमा बहुत स्ट्रांग हो, कुंडली में चंद्रमा जो है बहुत स्ट्रांग हो, अपनी उच्च राशि या स्वराशि में बैठा हो, चंद्रमा पर सपोज मंगल की दृष्टि आ जाए तब भी वो चंद्रमा बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, चंद्रमा पर मंगल की दृष्टि हो, या चंद्रमा के साथ शुक्र बैठ जाएं, चंद्रमा के साथ शुक्र बैठ जाएं या चंद्रमा के साथ राहु बैठ जाएं तब भी वो शकट योग भंग हो जाएगा। और या गुरु पर राहु की दृष्टि आ जाए तब भी शकट योग भंग होगा। या एक पॉइंट और कहा कि अगर लग्नेश, लग्न का जो लॉर्ड है लग्नेश और भाग्य का लॉर्ड भाग्येश, लग्नेश और भाग्येश अगर लग्न में बैठ जाएं तब भी शकट योग भंग हो जाएगा। तो इन पॉइंट्स को जो आपको बताया, ये इन पॉइंट्स की वजह से शकट योग भंग भी हो सकता है। भंग होने से या तो शकट योग के जो परिणाम, बुरे परिणाम हैं तो वो बहुत कम हो जाएंगे या मिलेंगे ही नहीं, राइट। इस तरह से शकट योग के बारे में आपको बताया डिटेल्स। अब एक नेक्स्ट जो योग है वो चंद्रमा से बनता है जिसका नाम है गरुड़ योग। तो गरुड़ आपने वर्ड सुना है, ये भगवान विष्णु की सवारी है, उनका व्हीकल है, और ईगल एक तरह के ईगल हैं गरुड़, और ये लॉर्ड विष्णु की सवारी व्हीकल है। तो इनके गरुड़ योग कुंडली में बनने के लिए कुछ कंडीशंस बताई ज्योतिषाचार्य ने, कैसे बनेंगे ये। तो उसके लिए कहा कि इस जब व्यक्ति का जन्म दिन का समय, दिन के समय हो, राइट, दिन के समय मतलब वो मॉर्निंग में सनराइज से लेके सनसेट के बीच में हो या मॉर्निंग आवर्स में हो, राइट, तब वो मतलब दिन में ही होना चाहिए, जन्म दिन का समय हो, उन्होंने कहा ऐसे होना चाहिए। दूसरा, चंद्रमा उस कुंडली में स्ट्रांग होना चाहिए। पहली कंडीशन की जन्म दिन के समय हो, सनराइज सनसेट के बीच में हो, या और इसके अलावा चंद्रमा काफ़ी स्ट्रांग हो, और चंद्रमा जो है वो शुक्ल पक्ष का हो। दो पक्ष होते हैं, शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष, तो उस समय चंद्रमा जो है शुक्ल पक्ष में चल रहे हों। और इसके अलावा नवमांश कुंडली जो होती है, ये तो आपकी जन्म लग्न कुंडली है, इसको डिविजनल चार्ट वन कहा जाता है, और इसी से नवमांश बनती है, नवमांश कुंडली डी नाइन जिसको कहते हैं, डिविजनल चार्ट नंबर नाइन। तो डिविजनल चार्ट नंबर नाइन यानी इसी व्यक्ति की अगर हम डी नाइन बनाएं, नवमांश बनाएं, तो उसमें चंद्रमा जिस राशि में बैठे होंगे उस राशि का लॉर्ड इस जन्म कुंडली में एग्जल्टेड होना चाहिए, राइट। तो फिर से आपको बताते हैं ये पॉइंट्स जो उन्होंने कहा गरुड़ योग बनने के लिए क्या क्या पॉइंट्स हैं। एक तो व्यक्ति का जन्म जो है वो दिन में हो, यानी सनराइज से सनसेट के बीच में हो, चंद्रमा बहुत स्ट्रांग हो, चंद्रमा शुक्ल पक्ष का हो, और इसी व्यक्ति की जो नवमांश कुंडली है वहाँ चंद्रमा जिस राशि में बैठा है उस राशि का स्वामी इस जन्म कुंडली में डी वन कुंडली में, डिविजनल चार्ट वन कुंडली में वो फिर एग्जल्टेड होना चाहिए, उच्च का हो, तब वो गरुड़ योग बनेगा, राइट, गरुड़ योग बनेगा इस तरह से। तो गरुड़ योग के क्या फल होंगे, अगर सपोज गरुड़ योग बना उस व्यक्ति की कुंडली में तो क्या उसको फल मिलेंगे। ऐसा व्यक्ति जो है बड़ा रिलीजियस, धार्मिक प्रवृत्ति का होता है।
वो बहुत ही मृदु स्वभाव का और मीठी वाणी बोलने वाला और उदार नम्र होगा बिल्कुल, और लेकिन बहुत शक्तिशाली पावरफुल होता है और उसको शत्रुओं से खतरा होता है। और चौंतीस, ऐसा कहा गया कि चौंतीस थर्टी फोर ईयर्स की एज के आसपास उसको विष या पॉइजन से खतरा हो सकता है। तो इस तरीके से गरुड़ योग के बारे में बताया गया। तो आज चंद्रमा से रिलेटेड दो योग हमने आपको बताए, एक तो शकट योग, दूसरा गरुड़ योग। तो इसको आप लोग इंटरेस्टिंग देखिए टॉपिक्स हैं ये सब, ये चंद्रमा से बनने चंद्रमा से बनने वाले और भी बहुत सारे योग हैं। तो इसमें दो योग आपको बताए हैं, शकट योग और गरुड़ योग। इसको आप ध्यान से देखें, स्टडी करें और ये सब इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं। Thank you.